Arvind Kejriwal ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि उन्हें ऐसी करारी शिकस्त मिल सकती है। दिल्ली में जोड़ तोड़कर केजरीवाल ने Congress के साथ गठजोड़ तो कर लिया, पर उसे जमीन पर उतारने में केजरीवाल और Congress सफल नहीं हो सके। नतीजा, चंडीगढ़ मेयर चुनाव में इंडी गठबंधन की हार का सामना करना पड़ा। ये हार तब मिली जब वेट का गणित इंडी गठबंधन के पक्ष में था, लेकिन Congress और आम आदमी पार्टी तो अपने अपने घोषित प्रत्याशियों का नाम वापस ले लिए थे, इसका भी बुरा असर पड़ा। सूत्रों का कहना है कि इन्हीं वजहों से आठ पार्षदों ने अपने वोट खराब कर लिए। ये हार तब मिली जब वोट का गणित इंडी गठबंधन के पक्ष में था, लेकिन Congress और आम आदमी पार्टी के बीच हुए इस गठबंधन से दोनों पार्टी के पार्षद खुश नहीं थे। Congress ने तो अपना घोषित प्रत्याशियों का नाम वापस ले लिया था, इसका भी बुरा असर पड़ा। सूत्रों का कहना है कि इन्हीं वजहों से आठ पार्षदों ने अपने वोट खराब किए ताकि उन्हें रद्द कर दिया जाए और हुआ भी वही। BJP ने मेयर के साथ डिप्टी मेयर और वरिष्ठ डिप्टी मेयर के चुनाव को भी जीत लिया। नतीजों की घोषणा के बाद आम आदमी पार्टी के मेयर उम्मीदवार कुलदीप टीटा रोने लगे। एक महिला पार्षद को भी रोते हुए देखा गया। गठबंधन प्रत्याशी कुलदीप टीटा ने कहा कि सबने देखा क्या हुआ और वह High Court जाएंगे। गठबंधन का आरोप है कि चुनाव में कोई प्रोसीजर फॉलो नहीं किया गया, धक्काशाही की गई। हमें 20 वोट पड़े थे, धक्के से हमारे 8 वोट खारिज कर दिए गए। पूरे चुनावी घमासान के बाद आम आदमी पार्टी पंजाब और हरियाणा High Court पहुंच गई। गठबंधन की तरफ से मेयर प्रत्याशी टीटा ने ये याचिका दाखिल की। उन्होंने चुनावी नतीजों का रिकॉर्ड सील करने और तुरंत इस याचिका पर सुनवाई की मांग कोर्ट से की। हालांकि High Court ने मंगलवार को सुनवाई से इनकार किया और कहा कि बुधवार को इस याचिका पर संबंधित बेंच सुनवाई करेगी। मेयर चुनाव में भाजपा के मनोज सोनकर डिप्टी मेयर के लिए राजेंद्र कुमार और सीनियर डिप्टी मेयर चुनाव में भाजपा के कुलजीत सिंह संधू ने जीत हासिल की। मेयर चुनाव के अलावा Congress और आम आदमी पार्टी ने डिप्टी मेयर और सीनियर डिप्टी मेयर चुनाव का बहिष्कार किया है। दिल्ली के सीएम और आम आदमी पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal ने इस हार को बेईमानी करार दिया। उन्होंने कहा कि चंडीगढ़ मेयर चुनाव में दिन दहाड़े जिस तरह से बेईमानी की गई वो बेहद चिंताजनक है। यदि एक मेयर चुनाव में ये लोग इतना गिर सकते हैं तो देश के चुनाव में तो किसी भी हद तक जा सकते हैं। ये बेहद चिंताजनक है। चंडीगढ़ नगर निगम में आम आदमी पार्टी के पार्षद प्रेमलता ने कहा कि उनके हाथ से वोटिंग पत्र छीन लिया गया था। उन्होंने कहा कि नगर निगम में BJP उम्मीदवार की जीत के फैसले के खिलाफ कोर्ट में याचिका लगाई जाएगी। BJP उम्मीदवार की इस जीत पर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda का भी ट्वीट आया। उन्होंने इसे INDIA alliance के खिलाफ पहली जीत करार दिया। JP Nadda ने लिखा कि INDIA alliance ने BJP के खिलाफ पहली चुनावी लड़ाई लड़ी और हार गई। इससे दिख गया न तो उनकी गणित काम की और न उनकी केमिस्ट्री चल पाई। Bureau report, news of India.